आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ईद स्पेशल सेवई किमामी की रेसिपी। वैसे ये सेवई सूखी किमामी रेसिपी है और ये बनाना जितना ही आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी है।
खास करके ये रेसिपी ईद पे बनाया जाता है और ये खासकर मेहमानों के लिए एक बार बना लेंगे घर में तो सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए हमने डेढ़ सौ ग्राम सेवई ली है तो ये सेवई भुना हुआ है। तो चलिए अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। अब इसके लिए हमें एक पैन लेना है और एक चम्मच इसमें देसी घी ऐड करेंगे। इसके बाद इस सेवई को हल्का सा थोड़ा सा बस भुनना है, क्योंकि सेवई भुना हुआ है तो बस थोड़ा सा ही भुनना है। तो सेवई अच्छे से भुन गए तो इसे अलग निकाल देते हैं और इसी पैन में आधा बाउल पानी डालेंगे और आधा बाउल हम चीनी भी डाल देंगे। चीनी और पानी का क्वांटिटी बराबर रहेगा तो चाशनी जल्दी से बनकर तैयार होता है। तो इसे अब इस तरीके से पकने देते हैं। तो बस इसमें थोड़ा सा हम इलायची पाउडर डाल देते हैं और थोड़ा सा इसमें एक पिंच बस ऑरेंज फ़ूड कलर ऐड कर देते हैं। अब इसे इसी तरीके से थोड़ा देर पकने देते हैं, एक से दो मिनट गैस का फ्लेम मीडियम करके। तो जो चाशनी है वो लगभग अच्छे तरीके से पक गए हैं। तो इसमें अब हम बारीक कटा हुआ काजू बादाम डाल देते हैं और जो सेवई भून कर रखे हैं इसे भी इसमें डाल देते हैं। अब इसे हम इसी तरीके से पकाएंगे, गैस का फ्लेम एकदम मीडियम कर देंगे। तो लगभग इसे दो से तीन मिनट पकाएं मीडियम लो फ्लेम पर। तो थोड़ा सा मावा इसमें ऐड कर देते हैं। अगर मावा नहीं है आपके पास तो बगैर मावा का भी बना सकते हैं। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स कर लेने के बाद एक मिनट और पकाएंगे। तो इसे हमने मात्र छः मिनट में किमामी सेवई बनकर तैयार हो गया है। एक बार इस तरीके से बनाना बहुत ही पसंद आएगा। अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। इसे एक बार बनाकर खा लेंगे तो पक्का है हमेशा इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे जब भी आपका कुछ ऐसे मीठा खाने का मन हो। तो, तो आप सब इस ईद पर एक बार इस तरीके से बनाना सभी को पसंद आएगा। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी।